जैसा कुल्लू में भारी बारिश के चलते दरारे इंपढ़नी शुरू हो गई थी खत्रे को भामते वे प्रशासर ने पहले ही बिल्डिंग्स को खाली करवा दिया था प्रशासर ने भवन मालिकों को मकान खाली करने के नोटिस दे रखे बारी बारिश के चलते कुल्लो मंडी हाईवे श्रतिक्रस्त हो गया सैक्रो गाड़िया फस गई कुल्लो मंडी हाईवे पर जाम लग गया शिमला में लगतार हो रही बारिश के चलते हालात वेहत खराब शहर में 26 में से 7 सड़के बंद, एक सलक सिर्फ फलके बहानों के लिए खुली हिमाज़र प्रदेश में आज भारी बारिश का अलर्ट जारी, मौसम में भागने अगले 24 घंटे के लिए जारी किया और इंज अलर्ट सभी स्कूल और कॉलेज बंद कथवा में बाड़ बारिश से धस गया, पुल पर अब तक नहीं शुरू हुआ है काम लोग परिशान, इस्थानिये लोगों निशे सेना की सहायता की मांग की बाड़ बारिश में पुल बहा, वै कलपिक रास्ता भी कल तेज बारिश की भें चड़ गया पुल और रास्ता ना होनी से कई गाउं से समफर्थ तूट गया, विशासन से मदित क्योहार लगाई गई योपी की कानपूर में बढ़ा गंगा नदीका जलस्तर गंगा में पानी भढ़ने से निचले लाकों में जल भराओ लोगों के आवा गमन के लिए नाओं का इंतिसाम किया गया मुंबई के लुखंड वाला इलाके में बीमसी की पानी की पाइपलाइन पती, पानी का प्रश्य इतना तेज था कि पानी का 12 करीब 80-30 उचाई तक पहुंचा पाइपलाइन फटने से पानी पानी हुआ पूरा इलाका, पानी की तेजधार से सडके, गाड़ियों को नुकसान पहुंचा, नगरपालिका के अदिकारी निरिक्षन में जुटे जम्वकिश्मीर में दर्दनाख सलक हाथसा, उधंपूर में वेकावू डमपर खाई में गेरा, इस दर्दनाख हाथसे में तीन की मौट एक खाये विहार में आज से शिक्षक भर्ती परिक्षा की शुरुबात गई सालों बात हो रही इस परिक्षा में किस्मत आजमाने लाकों की तादाद में युवा विहार पहुंचे हैं बड़ी तादाद में लोग फ्रेन के जरीए पटना रेलवे स्टेशन पहुंचे शात्रों के भीड जब यहां पहुंची तो पूरा स्टेशन कैंडिडेत के भीड से फुल नजर आया पंद्रावें ब्रिक्स समीलन में प्रदान मिंत्री मोधी का समूधन का है ब्रिक्स की सदसिता विस्तार के सवर्थन में भारत ब्रिक्स में शामिल सभी नए देशों को बधाई ब्रिक्स में छे नए देशों को सदस्ता मिली है इरान, अरजंटीना, एथोपिया, एजिप्ट, इरान, युवेई, साओधी और अरब एक जन्वरी 2024 से ब्रिक्स में होंगे श्रामे आज देर राध जहनसबर्ग में G20 की बैटर के बाद ग्रीस रवाना होंगे पीम ग्रीस की राजधानी एथेंस में प्रधान मंत्री मोदी का होगा स्वागत चालीस साल में पहली बार कोई भार्तिया प्रधान मंत्री ग्रीस के दौरे पर है पीम मोदी की ग्रीस दौरे से पाकिस्तान, अजर्बैजान और तुर्की में खलबली ग्रीस इंदिनों गंभीर समस्या से जूज रहा है थेंस और ग्रीस के दूसरे शहरों में भयंकर आग है आग से 19 लोगों की मौत हो चुकी है जंगलों में लगी आग अब जहर में भी पैल रही है यूरोपियन कमिशन के मुताबिक आठ देश ग्रीस की मदद के लिए आगे आए हैं आठवाई जहाज, 40 अगनी शमन की गाड़ियां करीब रधाई सो अदमकल कर्मी आग बुजहाने की कोशिशों में जोटे 31 अगस से 1 सेतंबर तक मुंबई में होने वाली इंडिया गडबंधन को लेकर M.V.A. ने पूरी तैयारी कर ली है बैटक में अलग-अलग दलों के तकरीबं तेर सो नेता शामिल होंगे इंडिया गडबंधन की बैटक में छे राजूं के मुख्यबंपरी शामिल होंगे इसमें नितीश कुमार, ममता बैनरजी, भगवन तमान, M.K. स्टैलिन और हेमन्त सोरेन मौजूद रहेंगे बैटक को लेकर मुंबई के 5 सितारा होटेल में 175 कमरे बुक किये गया, 31 अगस को उधव ठाकरे महमानों को देंगे रात्री भोज कल विपक्षी गडबंधन, इंडिया की समिक्षा, बैटक में शरत पवार, उधव ठाकरे ने हिस्सा लिया, बैटक के तयारी में तमाम विश्यों पर विस्तार से चर्चा की गई केंदर सरकार पर घोटाले की आरोप फुलेकर आमादमी पाती, यूपी में करेगी प्रदर्शन, आमादमी पाती का ये धरना प्रदर्शन प्रदेश के सभी जिलों में होगा आप नेता संजया सिंग के मताविक सीएजी की रिपोर्ट में कई मंग प्रालियों और प्रोजेक्ट में घोटाले का खुलासा हुआ, महा घोटाले के खिलाफ सड़क पर उतरेगी आमादमी पाती चुनाव आयोग ने चुनावी राजियों के लिए शुरू की अंतिम चरण की तयारियां, चुनावी तयारियों का जाजा लेनी 36 कर जाएंगे मुखे निर्वाचन आयोप्त राजीव कुमार चीफ निर्वाचन आयोप्त वर्श रदिकारियों के साथ बैठर करेंगे, इसके लाबा वो राजनितिक दलों के पतिनिधियों से भी मुलाकात करेंगे गैंस्टर लॉरेंस विश्णोए की कोट में हुई पेशी गुजात की नलिया कोट में लॉरेंस की पेशी एक सोरानवी दशमलों नौ साथ करोड के ड्रक्स मामली में एनाई को सौपी गई है ड्रक्स की इसकी जांच भारते कुष्टी संग की सदसिता रद यूनाइट वर्ल्ड वर्सलिंग ने रद की सदसिता वर्ल्ड फेडरिशन ओफ इंडिया का चुनामदा होने पर एक्शन लिया 45 दिन में होना था WFI का चुनाम मिजोरम में अंडर कंस्ट्रक्शन रेलवेपूर गिनने से बड़ा हाथसा हाथसे में 24 मजदूरों की जान गई कई लोग लापता मरने वालों में ज्यादा तर मजदूर मालदा से हैं प्रधान मंप्री आवास प्रधान मंप्री कारियाले यानि पियम्मो और रेलवेणी मौवजे की घोशन राधानी आईजौल से 20 किलो मीटर दूर सायरंग में पुल हाथसा हुआ कुरूंग नदी पर बंद रहा पुल हाथसे के दौरान 35-40 मजदूर पुल पर काम कर रहे थे तीसरे और चौथे पिलर के बीच का गाडर 341 फीट नीचे गिरा बताया जा रहा है कि सभी मजदूर इसी गाडर पर काम कर रहे थे पुल की उचाई को तो मिनार से भी जादा बताई जा रही है बंगाल की मुख्य मंत्री मम्ता बेरंजी ने ट्वीट कर हाथसे पर दुख जाहिर किया सरकार ने मृतिकों के परिवारों की सभी तरह की मदद करके निर्देश जारी किये शवों को मालदा लाने की ववस्था भी की जा रही है इसरो चिफ को सौνिया गांधी ने बधाई देते वे लिखा सोमनात को बधाई देते वे सौनिया गांधी ने पत्र लिखा गवार्वानवें वें तकरने वाला पल इसरो टीम के प्टेक मेमबर को शुब कामनाई चांद पर पहुंचा चंद्रियान लेंडर विक्रम से बाहर आकर प्रग्यान रोवर ने चांद पर चाहल कदमी शुरू की लेंडर विक्रम से बाहर आकर रोवर प्रग्यान ने मून वॉक किया अब 14 दिनों तक चांद पर प्रग्यान रोवर जानकार या जटाए लेंडर विक्रम से रोवर प्रज्यान के बाहा निकलने के बाद सामने आई पहली तस्रीर इस्ट्रो ने कहा Made in India, Made for Moon प्रज्यान के पहिये चांग के मित्य पर अशोक, स्थमब और इस्ट्रो के लोगों की चाप छोड़ रहे हैं पांसो मीटर के शेत्र में प्रज्यान रोवर रिसर्च करेगा लेंडर विक्रम में लगे चार पेलोट्स भी चांग पर रिसर्च करेंगे कर्व शाम 6 बच कर 4 मिनिट पर चांग पर भार के भारत में ना मुमकिन को मुमकिन कर दिखाया चांग के साउथ पोल पर पहुचने वाला पहला देश बन गया है भारत अब 14 दिनों तक लेंडर विक्रम और रोवर प्रज्यान चांग की सता पर अलग अलग लवर पर रिसर्च करेंगे जो भविश्र में चंद्रमा पर जीवन की खोज में मददगार सावित होंगे जैसे ही चंद्रयान 3 के लेंडर विक्रम ने चांग पर लेंडिंग की तालियों की गड़गराहट से गून जुठा इस रोग यसरों की विग्यानिकों की आखों में खुशी की चमक देन करेंगे चंद्रयान की सफर लेंडिंग से पूरे देश में खुशीकिलेहर पीपल आर एपलोडический बत लोग ने मिठायाँ भी बाती पिए मोदी साथ अपरिका और ग्रीस से भारत लौटने के बाद शबी सगस्त को इसरो के बैंगलूरू सेंटर जाएंगे पिए मोदी इसरो के विज्यानी को सुमलाकात करेंगे और चंद्रियान के लिए बढ़ाई देंगे चंद्रियान 3 की सफलता से अमेरिका को भी बहुत बड़ी मदद मिलेगी नासा के चांद अभियान में चंद्रियान 3 सहायक बनेगा नासा साल 2025-26 में चांद के दक्षने हिस्से में पहुंचने के लिए अपना मिशन लॉंच करेगा भारत के अलावा अभी तक यहां पर कोई देश नहीं पहुंच पाया है भारत की चंद्रियान के सफल होने से नासा बेहद उत्साहित है नासा के पूरवधिकारी माइक गोल ने कहा ये ना किवल भारत के लिए बलकि पूरे विश्व के लिए जीत क्योंकि हम चांद के विकास के नए युग में प्रवेश कर रहे हैं और भारत इसका नेत्रुत्व कर रहा है चंद्रियान तीन के सफल लैनिंग पर युवन ने भी बधाई दी संक्तराष्ट महासभा के अध्यक्ष की प्रवक्ता पॉलिना को भियाक निकाहा राष्ट्रपती ने भारत को बधाई दी कनाटा के मुखी मंग्रे सिधर मया ने चंद्रियान तीन की सफलता पूर्वक लैनिंग पर इस्टरो प्रमुख एस सुमनात को बधाई दी इस रोज चीफ को सिधर मया ने पगड़ी पहना कर समानित किया चंद्रियान तीन मिशन पूरा होने पर पूरा देश उत्साह में है जमू में जवानों ने जश्ट मनाया एक दूसरे को मिठाई खिलाई दुनिया वालो भुरी नजर ना हम पर डालो चाहे जितना जोर लगालो सबसे आगे होगे हिंदुस्तानी हमने कहा है तुम भी कहो भारत में ही नहीं दुनिया भर में जश्ट मना अमेरिका में भारते समधाय के लोगों ने यॉक के ट्राइमस स्कॉय पर चंद्रियान तीन की सफल लेंडिंग का जश्ट मनाया चंद्रियान तीन की चंद्रमा की सतह पर सफल लेंडिंग के बाद बग्रिनाथ केदारनाथ मंदिर समीती ने के दानाद धाम में तिरंगा यात्रा निकाली भारत माता की जैकारे गुण जुथे चांद पर भारत की फता पर विदेशी मीडिया ने जम कर भारत की तारीफ की अमेरिका चीन पाकिसान समेट सभी देशों की मीडिया में भारत का चंद्रियान सुर्खिया बना वेश्व के कई देशों के अकबारू ने भारत की चंद्रियान तीन मिश्ण के सफलता को प्रमुखुता से छापा है CNN, New York Times इसके लावा अरेब्या समेत कई विदेशी मीडिया ने चंद्रियान को जगा दी ब्रितन के अकबारू ने भारत को विजई बताया ब्रितन के प्रमुख अकबार्द गाधियन ने लिखा कि भारत एक अतहासिक शन भारत चांद पर है अमेरिका की नियोज चानल CNN ने कहा चंद्रियान तीन मिशन अंतरिक्ष में वैश्विक महाश्रक्ति के रूप में भारत की स्थिती को मस्भूट कर सकता है चीन के प्रमुख अकबार्द चाइना डेली और ग्लोबल टाइम्स ने चंद्रियान का जिक्र किया लिखा भारत की अतहासिक उपलब्धी पूर्व सोवियत संग सायोगत राज अमेरिका और चीन के बाद भारत चंद्रमा पर दुनिया का चौथा देश बन गया है साथी अरब की अकबार अल अरब्या ने भारत की सफलता का जिक्र किया लिखा भारत के लिए सफल लेंडिंग एक स्पेस पावर के रूप में उभरने का प्रतीक है UAE की प्रमुक न्यूस वेबसाइट गल्फ न्यूस ने भी चंद्रियान की सफलता को याद करते वे भारत की मजबूती इसे बताया लिखा चंद्रमा की दक्षनी ध्रो तक पहुँचने वाला पहला देश बन गया है भारत पाकिस्तान के जीओ टीवी और डॉन टीवी ने कहा भारत के चंद्रियान तीन ने आखिरकार चांद पर लेंड किया भारत पर चांद के बरफीले पाने की तलाश करेगा दिले इस्तित्यूता बासों में इसराइल, फ्रांस, रूस, स्विधन, जापान, आस्ट्रेलिया समेथ कई देशों के राजनेकों ने बढ़ाई दी कई देशों के प्रमुकों ने भी भारत को बढ़ाई दी चांद की बाद अब सूरज की पहली सुलचाएगा इस रो, इस रो जल्द सूरज पर मिशन लॉंच करेगा इस सोलर मिशन का नाम है आदित्य एल वन आदित्य एल वन का एलान खुद पीम मोदी ने किया आदित्य एल वन सूरज के रहस्यों का अध्यन करने वाला भारत का पहला मिशन होगा स्पेस्क्राफ्ट लॉंच किये जाने के पूरे चार महीने बाद सूरज प्रित्वी के सिस्टम में लांग रेंज पॉइंट वन तक पहुंचेगा जो की धर्ती से पंद्रह लाख किलोमीटर दूर है आदित L1 स्पेस्क्राफ्ट को अंध्रदेश के श्रीहरीकोटा में सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉंच किया जाएगा सूप्रों के मताबिक सितंबर के पहले सब्ता में लॉंच किया जा सकेगा इसे जोहनस्बर्ग से वर्चुली जुड़े जब तक चंद्रियान सफ़क्ता पूर्वक उतना नहीं तब तक प्रधान मंत्री जुड़े रहे और बाद में रास्ट को संबोधिती दिया चंद्रियान के लैंड करने के बाद प्रधान मंत्री मोधी ने कहा हम अपनी प्रतिभा से वहां तक पहुँच पाएं हैं जहां तक दुनिया का कोई देश नहीं पहुँच सका था उन्हें कहा चंद से जुड़े तथे भी अब बदल जाएंगे जहां आज तक दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुँच सका अब आज के बाद से चांद से जुड़े मिठक बदल जाएंगे प्रधानमिंट्री मूदी ने कहा हम धर्टी को मा कहते हैं चांद को मामा कहते हैं कभी कहा जाता था चंदा मामा बहुत दूर के है अब एक दिन वो भी आएगा जब बच्चे कहां करेंगे चंदा मामा बस एक तूर के हैं की सफल लेंडिंग को लेकर इस्रो और देश के सभी विज्ञानिकों को बधाई भी दी चंद्रियान तीन की सफलता के तुरंत बाद जो हैनस बॉक से पीए मोदी ने इस्रो प्रमुख एस सुमनात को फोन पर बधाई दी मेरी तरफ से आपको आपकी पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई और सब को मेरी तरफ से अभिनमन कहती जिए और हो से के उत्रा जल्दी मैं आप सुपोर रूबरू में भी बधाई दूंगा चंद्रियान तीन की सफलता पर इस्रो प्रमुख एस सुमनात ने कहा प्लानमेंटरी मोदी ने हम सभी को बधाई दी कहा कि वे व्यक्तिकरत रूप से आकर हमें से प्रतेक को बधाई देना चाहिए वहीं से पहले चंद्रियान तीन मिशन की मिशन डिरेक्टर पी विर मुथुवेल ने कहा हम चंद्रमा की दक्षनी ध्रोव के पाथ जाने वाले पहले देश बन गये सफल लनिंग की बाद हमिशा ने कहा कि भारत चंद्रमा की दक्षनी ध्रोव की सता पर उतरने वाला पहला देश बना है अंधुरिक्ष के नए शेत्रों की लंबी यात्राओं के लिए भारत की आकान्चाओं ने नई जुलंदियों को चुआ है वहीं बीजेपे की राष्टी अध्यक्ष जेपी नड़ा ने कहा मोदी के अथक प्रयासों और हमारे विज्ञानिकों की अदभूत तर्शमताओं के बगेर ये उपलब्धी संभव नहीं थी या तहासिक और अभूत पूर्व सफलता है उदर चंद्रियान तीन की सफल लेंडिंग के बाद कौंगर्सांसर राहूल गांधी ने भी ट्वीट कर लिखा आज कि अध्रणी उपलब्धी के लिए टीम इस्त्रों को बथाई चंद्रियान तीन की सफल लेंडिंग हमारे विज्ञानिक समुदाई की दश्यकों की जबरदास्त प्रतिभा और कड़ी महनत का परिणाव चंद्रियान तीन मिशिन की सफलता पर आरेसेस प्रमुक मोहन भागवत ने कहा अमरत काल में हमनें अमरत वर्षा की सच्छा शण है अब हमें अपने करद्विके प्रतिक कारे करणा चाहिए विश्व के सबसे उचाई वाले उम लिंगला शेत्र में मना चंद्रियान तीन की सफल लर्णिंग का जश्टनल स्वास्त विभाब से जुड़े लोगों ने तिरंगा फेराया बाते टीम के गपतान रोहिद शर्मा ने ट्वीट कर लिखा पहला देश जिसने साउथ पोल पर अपने लूनर को भेजने में कामियाबी हासल की हम सब के लिए ये गर्ब का पल है इस रोकेस प्रयास के लिए बहुत बहुत बढ़ाई इंडिया तीम किसरा बलेबाज और रन मशीन विरात कोहली ने ट्वीट कर लिखा चंद्रयान तीन की तीम के सभी सदस्क्सियों को बहुत बहुत बढ़ाई अपने देश को गौर्मान नमित आपने किया है जैहिंदर महान प्रिकेटर सचीन तिंदूलकर ने ट्वीट कर लिखा विजई विश्वतिरंगा प्यारा जंडा उंचा रहे हमारा इसरों ने भारत का सर्व श्रिष्ट प्रते निधत्व किया है विनम्र महनती महिलाएं और पुरुष एक साथ आ रही पूर्वो ओपनर बलेबाज विरेंदर सहवाग ने भी चंद्रियान की सफलता पर बढ़ाई दी लिखा हमने कर दिखाया चांद पर सॉफ्ट लेंडिंग इसरों की टीम को बहुत-बहुत बढ़ाई जिन्होंने इस मिशन के लिए खुद को जोंग दिया था भारत का चंद्रियान तीन मिशन पूरी सफलता के साथ लेंड कर गया इस अतहासिक पल को इस्तुरों के योट्यूब चानल पर रिकॉर्ड तादाद में लोगों ने देखा जब लाइव शुरू हुआ उस वक्त दस लाख लोग जुड़े और लेंडिंग के वक्त ये संख्या पहुच गई असी लाख इस चानल के जितने सब्सक्राइबर हैं उससे कहीं अधिक लोगों ने इसे लाइव देखा और इसी के साथ एक रिकॉर्ड बन गया वही नासा के एड्मिनिस्ट्रेटर बिल नलसन ने ट्वीट किया चंद्रियान तीन की सफल लेंडिंग के लिए इसरो को बढ़ाई और भारत को चंद्रमा पर अंतरेक्ष यान की सफलता पूर्वक सौप लेंडिंग करने वाला चौथा देश बनने पर बढ़ा चंद्रियान तीन मिशन की सफल लेंडिंग पर यूके अंतरेक्ष एजंसी ने कहा इंजिनियरिंग और धिर्टता की इस आदभुत उपलवधी पर भारत को बढ़ाई चंद्रियान तीन की सफल लेंडिंग इस बात का सबूत है कि हम एक नए अंतरेक्ष युग में है विश्व के सबसे उचाई वाले उमलेंग ला शेत्र में मना चंद्रियान तीन की सफल लेंडिंग का जशन स्वास्ते विभाग से जुड़ी लोगोंने तिरंगा लेंडिंग उधंपूर के डिबर इलाके में 21 साल के युवक की तलाश में तभी नदी में सर्च ऑपरेशन जारी एंडियार अपने अपनी बोट और गोता खोरों के जरीये चलाया सर्च अभियान जमो कश्मीर उधंपूर के दूरू इलाके में डंपर सड़क से फिसल कर खाई में गिरा हासे में तीन की मौत एक घायल घायल व्यक्ति को कड़ी मशक्कत के बाद वहान के नीचे से निकाला किया नवी मुंबई की नेरूल इलाके में इमारत का हिसा धाहा दो की मौत दो अन्य घायल घटना सेक्टर छे इस्तिर तीन मंजिला इमारत में रात करीब सवान नौ बजी की नवी मुंबई नगर निगम के आयोत राजेश नर्वेकर ने बताया इमारत को खाली कर चाहर एजन्सी टास्की मुताबिक दुरघतना ग्रस्त हुए विमान में यान्थ्यों की लिस्ट में प्रिगो जिन का भी नाम शामिर। RIA, Novosti और Interfax ने भी प्रिगोज जिन की मौत की रिपोर्ट, ज्ज्वारी की रिपोर्ट के मुताबिक जहाज पर सवार सभी लोगों की मौत हो गई मौस्को और सेंट पीटोस बॉक के बीच हुए विमान हासे में कुल दस लोगों की मौत कोई थी वीडियो फुटिज में खेट में जलतवे विमान में मलबा दिखाई दिया था केंद्र मंत्री पश्वपती पारस को मिली जान समाने की धमकी चराग पास्वान के समर्थक पर लगा धमकी देने कारूँ पश्वपती पारस को प्राइवेट मोबाइल नमबर पर फोन करके जान समाने की धमकी दी गई धमकाने वाले शक्स ने हाजिपूर से चुनाव नहीं लड़ने की धमकी थी केंदरोमन प्री पश्रुपती फारस ने कहा अब मेरा दिल तूट किया है और इसलिए एक होने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता भारत की ग्रैंड मास्टर आर प्रग्यानन्दा और दुन्या के नंबर एक लाड़ी मैगनस कार्सन के भी चैस वॉल्ड कप फानल के दूसरी बाजी भी द्रॉप मजीर लाप ले अँगा अँगा जी मजीर लाप ले अँगा बाचे से थीजार आरélé माता डनि गे पेड़े की आरीं लाप लेकी से व बाएज है